नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, जय भीम, जोहार। मेरा नाम है Navin Kumar. सूरत के बाद indore में भी कांग्रेस के प्रत्याशी ने अपना नाम वापस ले लिया। जी हां, वापस। और इसके साथ ही लोगों के वोट देने के संविधान से मिले अधिकार की तौहीन करके लोकतंत्र का झंडा लहरा दिया गया। अब लोग पूछ रहे हैं कि चुनाव आयोग सीधे ही भाजपा से क्यों नहीं पूछ लेता कि और कितनी सीटों पर आप चुनाव नहीं लड़ना चाहते। वहां दूसरे उम्मीदवारों के पर्चे वैसे ही रद्द कर दिए जाएं, इतनी नौटंकी की जरूरत क्या है। भारतीय जनता पार्टी और नरेंद्र मोदी ने चुनाव को मजाक में तब्दील कर दिया है, एक घटिया मजाक। भाजपा कहती है कि मोदी देश के सबसे लोकप्रिय नेता हैं, लेकिन हकीकत यह है कि वो लोकप्रियता छोड़िए, लोकतंत्र के इम्तिहान से भी भाग रहे हैं। और उनका बूता चले तो देश के सारे विरोधी उम्मीदवारों को, नेताओं को भाजपा का हिस्सा बनाकर अपने आप को देश का इकलौता नेता घोषित कर दे, बोल दे कि भारत में उनके सिवा कोई नेता बचा ही नहीं है। तो क्या इसको मान लिया जाएगा? इस सवाल का जवाब हमसे बेहतर आप जानते होंगे। लेकिन मोदी इसी परंपरा के नेता हैं। नामांकन करने के बाद सारे के सारे उम्मीदवारों का नाम वापस ले लेना क्या दिखाता है? यह दिखाता है कि आप चुनाव के विरोधी हैं, आप जनता के वोट देने के अधिकार के विरोधी हैं, आप जनता का सामना नहीं करना चाहते, आपके पास हिम्मत नहीं है अपनी नीतियों के आधार पर चुनाव में उतरने की, और आपके पास इतनी मामूली नैतिकता तक नहीं बची है, जनतंत्र का इतना सम्मान तक नहीं बचा है, जनता में इतना विश्वास तक नहीं बचा है कि आप कार्यक्रमों के आधार पर जनादेश मांगे। और यह बात मोदी लगातार साबित करते जा रहे हैं। सूरत के बाद indore में भी भाजपा ने लोकतंत्र की धज्जी उड़ाकर रख दी। देखिए कि indore सीट पर यूं तो कुल 23 उम्मीदवार मैदान में थे, लेकिन मुख्य मुकाबला दो ही उम्मीदवारों के बीच था, भाजपा के शंकर लालवानी और कांग्रेस के अक्षय कांति बम। 29 अप्रैल सुबह कोई साढ़े दस बजे भाजपा के पूर्व राष्ट्रीय उपाध्यक्ष और madhyapradesh सरकार में कैबिनेट मंत्री kelashvijayvargi कांग्रेस के उम्मीदवार अक्षय कांति बम को अपनी गाड़ी में भाजपा विधायक रमेश मेंदोला के साथ बैठाते हैं और सीधे पहुंच जाते हैं जिला निर्वाचन अधिकारी के कार्यालय। कांग्रेस कैंडिडेट अक्षय कांति अंदर जाते हैं, विजयवर्गीय उनके साथ भाजपा विधायक रमेश मेंदोला को भी अंदर साथ भेजते हैं और विजयवर्गीय खुद गाड़ी में इंतजार करते रहते हैं। कुछ ही देर में कांग्रेस उम्मीदवार अपना नामांकन पत्र लेकर वापस kelashvijayvargi और रमेश मेंदोला की गाड़ी में बैठ जाते हैं।
इसके बाद विजयवर्गीय मुस्कुराते हुए सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर लिखते हैं, indore में कांग्रेस के लोकसभा प्रत्याशी श्री अक्षय कांति बम जी का माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी, राष्ट्रीय अध्यक्ष श्री jpnadda जी, मुख्यमंत्री डॉक्टर mohanyadav जी और प्रदेश अध्यक्ष श्री वी डी शर्मा जी के नेतृत्व में भाजपा में स्वागत है। इसके कुछ ही देर के बाद खबर आती है कि कांग्रेस के उम्मीदवार अक्षय कांति ने bjp ज्वाइन कर ली। सब कुछ पूरी प्लानिंग के तहत होता है, बिल्कुल वैसे ही जैसे सूरत में हुआ था। वहां भी पूरी योजना एक होटल में बैठकर बनाई गई थी और यहां भी पूरी योजना एक होटल में बनाई गई। अब कमाल देखिए, अक्षय के नामांकन वापस लेने के बाद दो और प्रत्याशी अपना नामांकन पत्र वापस ले लेते हैं। अब मैदान में केवल 19 प्रत्याशी बचे हुए हैं, लेकिन भाजपा को कहीं कोई टक्कर नहीं है। कहा जा रहा है कि विरोध में बचे हुए 18 प्रत्याशियों की कोई हैसियत नहीं, वो किसी भी समय धराशायी हो जाएंगे। तो क्या वाकई अक्षय बम दिल से मोदी के भक्त हो गए हैं या फिर उन्हें मजबूर किया गया? इसके जवाब पर आएंगे, लेकिन पहले जरा समझ लीजिए कि कैसे लोकतंत्र के खात्मे की कालिक भाजपा के बड़े-बड़े नेताओं के माथे पर दूर से चमकती नजर आ रही। पूर्व मुख्यमंत्री shivrajsinghchauhan ने कहा कि कांग्रेस नेताओं का विश्वास मोदी जी और bjp पर है। कांग्रेस उम्मीदवार का भरोसा अब उनकी पार्टी में नहीं है। कांग्रेस के उम्मीदवार अब पार्टी में नहीं रहना चाहते। कांग्रेस देश को विनाश की तरफ ले जा रही। अब सोच कर देखिए, मोदी अगर वाकई कांग्रेस के उम्मीदवारों के बीच बहुत लोकप्रिय और प्रिय हो गए हैं तो जनता के बीच कितने होंगे? लेकिन सच क्या है? सच यह है कि उनके उम्मीदवार चुनाव तक लड़ने से भाग रहे हैं और खुद भाजपा लोकतंत्र से वोटिंग के अधिकार को खत्म करने की इंजीनियरिंग कर रही है। madhyapradesh की राजनीति को लगभग ढाई दशक से बहुत करीब से देखने और समझने वाले वरिष्ठ पत्रकार ब्रजेश राजपूत ने कहा कि यह अचानक नहीं हुआ है। भाजपा ने बाकायदा चुनौती देकर कांग्रेस के उम्मीदवार को चुनाव के मैदान से हटाया है। ब्रजेश के मुताबिक सूरत में जनता से वोटिंग का अधिकार छीनने के बाद से ही bjp ऑपरेशन indore में जुट गई थी। सवाल है कि इसकी जरूरत क्यों पड़ी? क्योंकि 2019 का चुनाव तो यही शंकर लालवानी साढ़े तीन लाख से ज्यादा वोटों से जीते थे। इसके पहले सुमित्रा महाजन छह बार लगातार जीती थी। उन्नीस सौ नवासी से लेकर आज तक indore में 35 साल से केवल भाजपा जीत रही है। कांग्रेस को वहां आखिरी जीत उन्नीस सौ चौरासी में मिली थी। इंदिरा गांधी की हत्या से पैदा हुई लहर में प्रकाश चंद्र सेठी संसद पहुंचे थे। वो madhyapradesh के मुख्यमंत्री रह चुके थे और इंदिरा सरकार में देश के गृह मंत्री। इसके बाद से indore में bjp का ही सिक्का चलता है और इस बार तो 400 पार का नारा है। तो चुनाव से क्यों भाग रही है भाजपा और क्यों भाग रहे हैं मोदी?
ब्रजेश कहते हैं कि कांग्रेस को वहां से प्रत्याशी तक नहीं मिल रहा था। ऐसे में प्रदेश अध्यक्ष जीतू पटवारी ने अपने पड़ोसी अक्षय बम पर दांव खेला ताकि कांग्रेस कम से कम मुकाबले में तो नजर आए। Akshay Indore college of law और indore कॉलेज ऑफ मैनेजमेंट समेत कई शैक्षणिक संस्थान चलाते हैं। जैनियों और गुजरातियों के बीच उनकी अच्छी साख है, इसलिए कांग्रेस को लगा कि अपने वोट बैंक को मिलाकर कम से कम अक्षय गंभीर उम्मीदवार नजर आएंगे। लेकिन वो नहीं जानती थी कि यही उनका काल बन जाएगा। अक्षय बम के उतरते ही kelashvijayvargi सक्रिय हो गए। भाजपा किसी भी सूरत में अक्षय को चुनावी मैदान से हटाना चाहती थी। इसके चार दिन पहले उनके खिलाफ तीन सौ सात यानी हत्या का मामला दर्ज किया जाता है। bjp इसे लेकर कोर्ट पहुंच गई कि उनका नामांकन रद्द किया जाए क्योंकि उन्होंने nomination पेपर में यह जानकारी छिपाई है। अब गौर करने वाली बात यह है कि यह मामला सत्रह साल पुराना था और तब इसमें हत्या के प्रयास की धारा नहीं थी, अदालत के कहने पर जोड़ी गई। कांग्रेस ने अक्षय के नामांकन को बचाने के लिए दिग्गज वकीलों की फौज उतार दी और कोर्ट ने माना कि यह धारा हाल में जोड़ी गई है और अक्षय पहले नामांकन दाखिल कर चुके थे, इसलिए उनका नामांकन खारिज नहीं किया जा सकता। कांग्रेस सोच रही थी कि इसके बाद bjp शांत बैठ जाएगी, लेकिन ऐसा न होने वाला था और न हुआ। ब्रजेश राजपूत के मुताबिक अट्ठाईस अप्रैल की रात को ही kelashvijayvargi ने चुनौती दे डाली कि जैसे सूरत में नामांकन रद्द हुआ, नाम वापस हुए, वैसे ही हम indore में भी करवा सकते हैं। लेकिन इस पर आगे बढ़ने से पहले उन्होंने पार्टी अध्यक्ष jpnadda से संपर्क किया। नड्डा ने amitshah से मशवरा किया और इसके बाद विजयवर्गीय को हरी झंडी दे दी गई। हरी झंडी मिलते ही अक्षय कांति को घेरने का खेल शुरू हो गया। हमने आपको बताया था कि अक्षय indore में बहुत सारे शैक्षणिक संस्थान चलाते हैं। madhyapradesh के कॉलेजों पर तमाम तरह के भ्रष्टाचार के आरोप लगते रहते हैं। इन कॉलेजों में से कई में छात्रवृत्ति घोटाले होते हैं, क्योंकि बहुत सारे छात्रों को केवल कागजों पर दिखाया जाता है और असल माल कॉलेज मैनेजमेंट कूटता है। अक्षय कांति को लगने लगा कि चुनाव लड़कर वो जीते या न जीते, लेकिन बहुत बड़ी मुसीबत में जरूर फंस जाएंगे, क्योंकि madhyapradesh में bjp की सरकार है और उससे बैर लेकर इतने सारे स्कूल कॉलेज चलाना मुश्किल हो जाएगा। वो bjp को अच्छी तरह जानते हैं। इसके बाद उन्होंने भाजपा के सामने आत्मसमर्पण कर दिया। यही सूरत में हुआ, यही खजुराहो में हुआ था। तो यह है मोदी की लोकप्रियता की पूरी राम कहानी। तो जो लोग बोल रहे हैं कि मोदी तीसरी बार जीत कर आ गए तो चुनाव होंगे ही नहीं, इसको मजाक क्यों समझा जाए? जनता क्या चुनाव लड़ने तक से भागती भाजपा की करतूतों को मोदी की लोकप्रियता मानने को तैयार होगी? बुनियादी सवाल ये है। इस वीडियो में इतना ही, लेकिन अगर आपने Article19 India को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो फौरन कीजिए, बेल आइकॉन दबाइए, घंटी जैसी आकृति, लाइक कीजिए और कमेंट करके बताइए हमारा वीडियो आपको कैसा लगा। हमारा ट्विटर हैंडल है Article19 अंडरस्कोर India और मेरा ट्विटर हैंडल नवीन जर्नलिस्ट। नमस्कार।